आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं हॉलीवुड की horror fantasy movie Sorceress. Movie की शुरुआत में हमें एरिका नाम की एक लड़की को दिखाया जाती है, जो कि आधी नांगी होके हावर्ड पर काला जादू कर रही होती है। हावर्ड अपने गाड़ी से घर के तरफ़ जा रहा होता है। वो बहुत खुश होता है और अपनी बीवी को फ़ोन करके बताता है कि आज वो कंपनी के सीईओ बन गया है। उसकी बीवी उसे अचानक से रुकने के लिए कहती है और हावर्ड उसकी बात नहीं मानता। इसके बाद हम देखते हैं एरिका हावर्ड के फ़ोटो पर खून गिराती है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। वहाँ पर उसकी सहेली मारिया जाती है, जो उसे ऐसे करने से मना कर रही थी। मारिया और एरिका झगड़ा कर रही थी, तभी एरिका की हस्बैंड लैरी आ जाता है। एमिली लैरी को फ़ोन करके पूछता है उसका हस्बैंड किस रास्ते से आता है। ये सब सुनकर और एक्सीडेंट के बारे में जानकर वो तुरंत समझ जाता है कि ये सब एरिका ने किया है और वो तुरंत घर छोड़ के जाने लगता है। एरिका लैरी को बहुत रोकने की कोशिश करती है। इसी बीच धक्का लग के वो नीचे गिर जाती है। लैरी जब नीचे पहुँचता है तब वो अपनी आखिरी साँसें गिनते हुए बोल रही होती है, वो उसका साथ कभी नहीं छोड़ने वाली। मारिया वहाँ पहुँचती है और बोलती है, लैरी अब तुम्हारे साथ कुछ बुरे चीजें होगी। लैरी गुस्से में मारिया को भगा देता है। मरे हुए बहुत समय बीत चुका है और लैरी उसके दोस्त हावर्ड से मिलने उसके घर गया है। वहाँ लैरी का दोस्त डॉन वहाँ मिलता है, जो कि उसे बताता है कैरोल तुमसे प्यार करती थी और वो अभी भी यहीं पर है, तुम्हें उससे मिलना चाहिए। इसके बाद दिखाया जाता है हावर्ड ने अपने बॉस को बुलाया होता है ताकि वो अपने सीईओ का पोस्ट लैरी को दे सके। लैरी कई दिनों बाद जब अपने घर जाता है तो उसे एरिका की आसत आने लगती है। उसे हर जगह एरिका दिखाई देती है और उसे अपने रोमांटिक पल याद आने लगता है जो उसने उसके साथ कभी बिताया और उसके कुछ खास पल याद आ रहे होते हैं। एरिका ने लैरी के बर्थडे पर अपने फ्रेंड मारिया को उसके बर्थडे गिफ्ट के तौर पर दिया था। लैरी एरिका की ख्यालों में खोया होता है। तभी वहाँ पे कैरोल आता है। कैरोल एरिका के साथ जो हुआ उसके लिए दुख जताती है और जब लैरी ड्रंक हो जाता है तो उसे उसके बेडरूम तक ले जा रही थी। तभी लैरी को उसकी बीवी एरिका दिखाई देता है, पर एरिका सिर्फ़ लैरी का भ्रम होता है। और दूसरी तरफ़ दिखाया जाता है कोई किसी को गोली मार रहा है। फिर लैरी को दिखाया जाता है जो कि कैरोल के साथ इंटीमेट हो रहा होता है। काम खत्म होने के बाद जब वो टीवी खोल के देखता है तो उस पर न्यूज़ आ रहा होता है कि एमिली के नौकर ने अपने पूरे फैमिली को गोली मार के हत्या कर दी है। जिस इंसान ने अपने पूरे परिवार को मार दिया होता है वो एमिली के पास होता है। एमिली उसे लैरी के पास से एज ए क्लाइंट जाने के लिए बोलता है, जिसपे वो जाता भी है, लेकिन अचानक से वो लैरी पर हमला कर देता है और फिर वहाँ से भाग जाता है। लेकिन उसका लॉकेट वहीं पर गिर जाता है और वो लॉकेट कैरोल को मिल जाता है। कैरोल उसे अपने पास रख लेती है। इसके बाद दिखाया जाता है लैरी को उसके बॉस ने सीईओ बना दिया है। लैरी जब उसके घर पहुँचता है तो उसे लगता है कोई कोई है उसके घर में, इसलिए वो चेक करने जाता है और उसके बेडरूम में मारिया उसे दिखाई देती है। मारिया से लैरी पूछता है तुम यहाँ कैसे पहुँचे, तो वो कहता है कि उसके पास इस घर का डुप्लीकेट की है और इस बात पर झगड़ा होने शुरू हो जाता है। लैरी मारिया को बताता है उसे अभी भी एरिका दिखाई देती है, जिस पर मारिया बताती है ये अभी भी एरिका का घर है तो अब यहाँ से उसके सारे सामान निकाल दो तो वो तुम्हारे जिंदगी से चली जाएगी। बात करते करते मारिया फिर से लैरी के करीब आने लगता है। लैरी उसे मना करके सफाई करने लगा है। फिर एमिली लैरी को फोन करती है और उसे बात करने लगता है। लैरी एमिली को बोलता है, तुम अपना ख्याल रखना, क्या पता वो तुम्हारे पास भी आ सकता है। मारिया जाने लगती है तभी उसे गेट पर कैरोल मिलती है। मारिया के पूछने पर कैरोल बताती है कि वो लैरी का दोस्त है और उसे मिलने आई है। अपने पति से बात करते हुए एमिली अपने पास एक बंदूक छुपा के रखती है। वो ऐसा क्यों कर रही है इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा। एमिली जब अपने पति से बात कर रही होती है तभी वहाँ पर डॉन आ जाता है और उस पर बंदूक तान देता है, लेकिन वो कुछ कर पाता इससे पहले ही एमिली उसे शूट कर देती है और वो वहीं पर मर जाता है। इसके बाद हम देखते हैं लैरी और कैरोल इंटीमेट हो रहे होते हैं। जब उन्हें टीवी से न्यूज मिलती है कि एमिली पे हमला हुआ है तो वो उस पर फोन करता है कि तुम ठीक हो। एमिली यहाँ पर डॉन के लॉकेट के बारे में पूछता है जो कि एमिली को मिला था। वो पूछती है क्या वो लॉकेट अभी भी कैरोल के पास है, जिसपे वो बोलती है वो उसे रख सकती है और बोलती है मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ। एमिली जाकर कहीं बैठ जाती है और कुछ मंत्र पढ़ने लगती है। इसका असर हमें सीधा कैरोल पर दिखाई देता है। सपने में कैरोल एरिका और मारिया को देखती है जो इंटीमेट हो रहा होता है। वो भी उन्हें जाकर ज्वाइन कर लेती है और ये सारे मिलके इंटीमेट हो रहे होते हैं। इसके बाद फिर सुबह के समय दिखाया जाता है। सुबह मारिया लैरी के घर आती है और वो एमिली को देख के हैरान हो जाती है क्योंकि वो अभी भी शॉर्ट्स पे घूम रही होती है। मारिया समझ जाती है कि ये सिर्फ दोस्त नहीं है और मारिया उसके गले में लॉकेट को देख के समझ जाता है कि बहुत देर हो चुकी है और मारिया ये कहकर चली जाती है। आज लैरी जब घर पर पहुंचता है तो एमिली वहीं गाना सुन रही होती है जो कि एरिका सुना करती थी। लैरी पूछता है कि ये तुम्हें पसंद नहीं था। एमिली बोलती है अब मुझे पसंद है। एमिली लैरी को सरप्राइज देने की बात करती है और उसके आंखों को बंद करवा देती है और वो जब आंखें खोलता है तो देखता है एमिली बिल्कुल एरिका की तरह दिख रही है। उसके जैसे बाल कलर कर लिया है, उसके जैसे ड्रेस पहन के रखी है और बिल्कुल एरिका की तरह हरकत करने लगती है और उसके साथ जबरदस्ती इंटीमेट होने लगता है। लैरी गुस्से में उसे फेंक देता है और अचानक से एमिली होश में आ जाती है और लैरी से माफी मांगती है। आज लैरी अपने घर पेंट करवाने वाला था, इसीलिए वो अपने कुछ दोस्तों को भी बुलाया था मदद के लिए। पेंट कम पड़ जाता है तो वो बाजार से लेने जाता है, पर उसे मारिया मिलती है और कार रोककर उसे बोलता है मुझे माफ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। और एमिली के बारे में भी बताती है कि वो जलन में ये सब कर रही है, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी। ये कहकर मारिया वहाँ से चली जाती है। एक तरफ एमिली के पति हावर्ड को सब पता चल जाता है कि लैरी को बुरा करने के लिए उसकी बीवी काला जादू के सहारा ले रही है, जिसे बहुत बुरा लगता है और ये सब करने से उसे मना करता है। जिसपे उसका कारण पूछता है तो वो बताता है कि उसके वजह से ही हमारे जिंदगी खराब हो चुकी है और वो वहाँ से चली जाती है। यहाँ पे हमें पता चलती है कि एरिका को काला जादू में एमिली को सब कुछ पता था और ये भी पता था उसके पति का एक्सीडेंट के पीछे एरिका के ही हाथ है। एमिली अपने जादू टोने वाली जगह पर बैठकर फिर से कैरोल का काबू करने लगती है और डॉन की गर्लफ्रेंड को बाथरूम में बंद कर देती है। हमें दिखाया जाता है कि मारिया अब एमिली को घर पहुँच चुकी है और हावर्ड को आज़ाद करने की कोशिश कर रही है। तभी उसके पीछे से आकर एमिली उसके सर पर मार देती है। एमिली कैरोल को काबू करके डॉन को बाथरूम में बुलाती है और उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करती है, पर डॉन मना कर देता है। गुस्से में आकर एमिली उसके सर पर मारकर बेहोश कर देती है और उसको भी बंद करके चली जाती है। हावर्ड किसी तरीके से अपने आप को छुड़ा लेता है और बंदूक लेकर उस कमरे की तरफ़ बढ़ता है, जहाँ पर एमिली अपना काम कर रही होती है। लैरी जब घर पहुँचता है तो कैरोल उस पर चाकू से हमला कर देती है, लेकिन डॉन की गर्लफ्रेंड वहाँ पर आके उसे पकड़ लेती है, लेकिन वो उसे छुड़ाकर घायल करके फिर से लैरी की तरफ़ बढ़ती है। कैरोल जैसे ही लैरी को मारने के लिए उसके तरफ़ बढ़ती है, तभी हावर्ड अपने बीवी को गोली मार देता है और वो होश में आ जाती है। लैरी तुरंत वो लॉकेट कैरोल के गले से उतर के फेंक देता है और वो लॉकेट गायब हो जाता है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है लैरी सोकर उठा है और उसकी बीवी एरिका उसके सामने खड़ी है और उसे पूछती है, क्या तुम्हें कोई बुरा सपना देखा? और उसकी एविल मुस्कुराहट से ये मूवी खत्म हो जाता है। अगर आपको हमारा एक्सप्लेनेशन वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए।